जब आप किसी chemical industry, process plant, refineries या फिर ऑयल एंड गैस जैसी सिमिलर फैसिलिटीज में काम करते हैं तो जाने अनजाने में आपको बहुत सारी गैसों से एक्सपोज होना पड़ता है। कभी-कभी लॉन्ग टर्म के लिए या कभी-कभी शॉर्ट टर्म के लिए ऐसी गैसों से एक्सपोज होना पड़ता है। लेकिन आपको ये पता होना चाहिए कि ये जो गैसें हैं जिससे आप या फिर आपके एम्प्लॉय एक्सपोज हो रहे हैं, आपके वर्कर एक्सपोज हो रहे हैं, वो उनके हेल्थ पे किस तरीके का इफेक्ट डाल रहे हैं, कौन सी गैसें हैं जिससे आप एक्सपोज हो रहे हैं, कितनी कंसंट्रेशन में और कितनी देर तक आप उन गैसों से एक्सपोज हो सकते हैं, ताकि आपके ऊपर या फिर आपके एम्प्लॉय के ऊपर, आपके वर्कर के ऊपर किसी तरीके का शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म हेल्थ इफेक्ट ना पड़े। इसलिए अगर आप इस तरह की इंडस्ट्री में काम करते हैं जहां पे आप गैसों से एक्सपोज होते हैं, आपके वर्कर्स गैसों से एक्सपोज होते हैं, तो आपको इन टर्म्स के बारे में जानना जरूरी है जो हम आज वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। स्वागत है दोस्तों आप सबका Fire Safety Academy में, और आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं tlv यानी कि threshold limit value, TWA यानी कि time weighted average, STEL short term exposure limit and IDLH immediately dangerous to life and health. इन चारों टर्म्स के बारे में हम वीडियो में बात करने वाले हैं। देखेंगे कि ये चारों टर्म्स क्या होते हैं, इनका डेफिनेशन क्या होता है, और फिर देखेंगे कि इन चारों में डिफरेंसेस क्या होते हैं। ऐसी और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखने वाले हैं tlv यानी कि threshold limit value. Threshold limit value का मतलब है कि अगर किसी वर्क प्लेस के एयर में किसी हैजर्डस सब्सटेंस, किसी केमिकल या फिर किसी गैसों का एक कंसंट्रेशन मौजूद है और वहां पे कोई वर्कर काम कर रहा है और वो वर्कर उस गैस से कंटिन्यूअस एक्सपोज हो रहा है डे बाय डे बिना किसी रेस्पिरेटरी पीपीई के, लाइफ टाइम के लिए एक्सपोज होगा और उस एक्सपोजर से जो वर्कर है उसके हेल्थ पे किसी भी तरीके का शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं पड़ेगा। तो इसी कंसंट्रेशन को हम किसी गैस का या फिर किसी केमिकल का threshold limit value बोलते हैं। tlv को मेजर करने का जो यूनिट है उसे पीपीएम बोलते हैं, यानी कि पार्ट्स पर मिलियन। अब देखेंगे हम TWA क्या होता है, यानी कि time weighted average क्या होता है। TWA यानी कि time weighted average TLV ही होता है, जो अभी हमने ऊपर threshold limit value देखा है वो सेम TWA होता है, बट इसमें जो टाइम बाउंडेशन है वो ऐड हो जाती है कि मतलब कि किसी गैस से या फिर किसी हैजर्डस सब्सटेंस की मात्रा अगर कहीं पे एयर में मौजूद है और उससे कोई वर्कर एक्सपोज हो रहा है डेली सिर्फ आठ घंटे के लिए या फिर पूरे वीक में चालीस घंटे के लिए, तो उस वर्कर के हेल्थ पे किसी भी तरीके का एडवर्स इफेक्ट नहीं पड़ेगा। TWA को मेजर करने के लिए जिस जगह पे वर्कर काम कर रहा है, जहाँ पे कंटेमिनेंट अवेलेबल है, उसकी ब्रीदिंग जोन को उसके होल वर्क डे के लिए मेजर किया जाता है। यानी कि अगर आठ घंटे उसका वर्क टाइम है तो फिर पूरे आठ घंटे वहां पे मेजर किया जाएगा कि जो वर्कर है वो गैस की कितनी कंसंट्रेशन से पूरे वर्क डे में एक्सपोज हो रहा है। और जितने भी एक्सपोजर हुए होते हैं उन सबको ऐड करके एट से डिवाइड कर देंगे अगर आठ घंटे का उसका वर्क डे होता है। बेसिकली इसका एक फॉर्मूला होता है इसको कैलकुलेट करने का, तो जितना भी वर्क डे होता है आठ घंटे दस घंटे उसके हिसाब से उससे डिवाइड कर देते हैं और जो रिजल्ट आता है वो उसका TWA होता है, यानी कि time weighted average होता है।
अब वीडियो में हम देखेंगे STEL यानी कि short term exposure limit के बारे में। STEL यानी कि short term exposure limit भी TWA है, यानी कि time weighted average है, जो अभी हमने पीछे देखा। मतलब कि किसी गैस या फिर किसी केमिकल के कंसंट्रेशन से हम एक्सपोज हो सकते हैं जिससे कि हमारे हेल्थ पे किसी तरीके का इफेक्ट ना पड़े। लेकिन जो TWA में टाइम एट आवर्स था वो STEL में सिर्फ 15 मिनट्स का हो जाता है, यानी कि जो एक्सपोजर होगा गैसों के कंसंट्रेशन से वो सिर्फ 15 मिनट का होगा। Short term exposure limit में वर्कर 15-15 मिनट के लिए चार बार उसके फुल वर्क डे में, यानी कि अगर आठ घंटे की ड्यूटी है तो वो पूरे आठ घंटे के दौरान सिर्फ 15-15 मिनट के लिए चार बार एक्सपोज हो सकता है किसी गैसों के कंसंट्रेशन से। और 15 मिनट एक्सपोज होने के बाद कम से कम 60 मिनट यानी कि एक घंटे का गैप होना चाहिए अगले 15 मिनट के एक्सपोजर में। और इस एक्सपोजर के बाद वर्कर के हेल्थ पे किसी भी तरीके का इल इफेक्ट नहीं होना चाहिए। अगर एक एग्जाम्पल के माध्यम से हम समझें तो ACGIH यानी कि American conference of governmental industrial hygiene के अकॉर्डिंग कार्बन मोनोऑक्साइड का एक्सपोजर लेवल कितना होना चाहिए, तो इसके हिसाब से इस एग्जांपल से हम समझेंगे कि TLV, TWA और short term exposure क्या होता है। तो ACGIH के अकॉर्डिंग कार्बन मोनोऑक्साइड यानी कि CO का जो एक्सपोजर लेवल है, जो threshold limit value और time weighted average है, ये 50 ppm है। और जो short term exposure limit है ये 400 ppm है। यानी कि CO से अगर कोई वर्कर एक्सपोज हो रहा है कंटिन्यूअस एट आवर्स के लिए या फिर वीक में 40 घंटे के लिए, तो वो 50 ppm से डेली एक्सपोज हो सकता है कंटिन्यूअस, उसके ऊपर किसी भी तरीके का उसके हेल्थ पे इफेक्ट नहीं पड़ेगा। और जो short term exposure limit है CO का वो 400 ppm है, मतलब 15 मिनट के लिए कोई वर्कर CO से एक्सपोज हो सकता है। एक चीज़ का ध्यान रखना है आपको कि अब तक जितने भी एक्सपोजर की बात की गई है, चाहे वो TLV हो, TWA हो या फिर STEL हो, इन सब में बिना किसी रेस्पिरेटरी पीपीई के एक्सपोजर की बात हुई है। मतलब जो वर्कर है वो किसी भी तरह का रेस्पिरेटरी पीपीई का इस्तेमाल नहीं करेगा। अब वीडियो में हम देखेंगे IDLH के बारे में, यानी कि immediately dangerous to life and health. IDLH का मतलब होता है कि किसी एटमॉस्फेयर में किसी टॉक्सिक, कोरोसिव या फिर एस्फिक्सिएंट सब्सटेंस की इतनी मात्रा जिससे एक्सपोज होते ही जो वर्कर है, जो एम्प्लॉय है, एक्सपोज होते ही उसकी जान को खतरा हो या फिर कोई या फिर तुरंत उसके हेल्थ को या फिर कुछ टाइम के दौरान नुकसान पहुंचा सकता है, तो इसे IDLH value बोलते हैं। अगर शॉर्ट में देखें तो limit which is set for no exposure, work not allowed, मतलब ऐसे एटमॉस्फेयर से कोई भी एक्सपोज नहीं होना चाहिए, किसी भी तरीके का काम अलाउ नहीं करना चाहिए। अब कुछ गैसों का एग्जांपल लेके देखेंगे कि TLV, TWA कितना है, STEL कितना है और IDLH कितना है। तो जो H2S है इसका जो TLV, TWA है ये 10 ppm है, यानी कि पर डे आठ घंटे के लिए 10 ppm से कोई वर्कर एक्सपोज हो सकता है, उसके ऊपर किसी भी तरीके का हेल्थ इफेक्ट नहीं पड़ेगा, या फिर वीक में 40 घंटे के लिए 10 ppm से कंटिन्यूअस एक्सपोज हो सकता है। जो STEL है ये 50 ppm है, मतलब 15 मिनट के लिए 15 ppm से एक्सपोज हो सकता है। IDLH जो है ये 100 ppm है और ये एज पर NIOS है।
जो सीओ है यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड, इसका TLV and TWA है 25 ppm, STEL है 400 ppm एंड IDLH है 1200 ppm एज पर NIOS। तो इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको इन टर्म्स के बारे में जानकारी मिल गई होगी कि ये टर्म्स क्या होते हैं, इनका डेफिनेशन क्या होता है और इन चारों में अंतर क्या होता है। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है अब तक तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए स्टे सेफ, बी हैप्पी एंड जय हिंद।